कई बार लोगों ने उन्हें लहरों पर तैरते पाया उनकी समाधी एक शांदार जगा है और वहाँ उनका एक भक्त है उसका चहरा बिलकुल मायमा की तरह हो गया है मायमा के बारे में असल में कोई नहीं जानता कि वो कहां से आई थी लेकिन उनके ने नक्ष को देखकर लगता था कि वो पूर्वोतर राजियों में कहीं से या तो नागा लेंड या उधर कहीं से आई थी जहां लोगों के ने नक्ष मंगोली आई होते हैं उतिब्बत की भी हो सकती है क्योंकि मेरे खैल से वो कभी बोलती नहीं थी वास्ताव में वो कभी नहीं बोली तो वो कन्या कुमारी शहर में रहती थी जो दक्षिन भारत के भारतियी प्रायद वीप के छोड़ पर है तो वो सड़कों पर भटकती रही एक भिकारी की तरह हर कहीं घूमती रही मगर एक अलग तरह के गर्व के साथ वहां के सबी कुत्ते उनके आसपास जमा हो गए और उनके दोस्त पन गए तो वहां कुत्तों का एक पूरा परिवार खड़ा हो गया जब भी उन्हें खाने की कोई चीज मिलती वो उन्हें खिलाती थी भले वो खुद भूखी हो तो वो इस हद तक चली गई थी दक्षिन भारती होटलों में कुछ व्यंजन खरीदने के लिए नहीं होते हैं मैं आपको बता रहा हूँ कुछ व्यंजनों को रेस्तरों के सामने एक काच के शोकेस में प्रदर्शित किया जाता है जैसे इडली, आम तोर पर इडली नहीं वड़ा, कोई मिठाई और लड़ू या आम तोर पर किसी शुभ दिन जैसे पूर्णिमा को किया जाता है वो उस दिन का खास भोजन होता है तो वो इस हद तक चली जाती थी कि उस खाने को जपट कर कुटों के आगे फेक देती थी तो कई बर ऐसी घटनाय भी हुई जहां उन्हें पीटा गया और गालियां दी गई तो समाज उनसे कठोर व्यभार कर रहा था क्योंकि उन्हें बस एक गैर जम्मेदार चोर की तरह देखा गया किसी संथ की तरह नहीं क्योंकि किसी को उनमें संथ जैसा कुछ नहीं दिखता था क्योंकि संथ का मतलब है कि उसे एक खास तरह के कपड़ों में होना चाहिए उसके माते पर तीन लकीरे होनी चाहिए और उसे सही चीजें कहनी चाहिए और उसे निर्जीव होना चाहिए लेकिन वो हिम्मती थी लेकिन कई बार लोगों ने उन्हें लहरों पर तैरते पाया वो लहरों के उपर तैर रही थी इस बाद ने लोगों को हैरान कर दिया और वो उन्हें थोड़े सम्मान से देखने लगे बाद में कोई व्यक्ती जो उनसे जुड़ा था वृद्ध होने पर उन्हें सेलम नाम की जगा पर ले आया और वो अपने देहान तक वही रही, वही अपना शरीर छोड़ा उनकी समाधी एक शांदार जगा है, शांदार मतलब वैसे नहीं, वो बस सिमेंट से बनी एक छोटी सी चीज है, एक छोटा सा घर, मगर वो वाकई बहुत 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 शक्तिशाली है तो मैं एक छोटे से हिल स्टेशन पर था, जो इस जगा के करीब है और वो पूर्णिमा का दिन था, तो कोई इस मायमा उनके समाधी की बात कर रहा था और मैंने कई लोगों से उनके बारे में कई बाते सुनी, तो हमने सोचा कि हम कार से वहाँ चलते हैं क्योंकि ये पूर्णिमा की शाम है, चल कर देखते हैं. किसी ने आकर बताया है कि वहाँ पूर्णिमा की शाम को कुछ खास होता है. तो जब मैं शाम को पांच साड़े पांच बजे के करीब पहुचा, तो वहाँ कोई नहीं था. तो हम अंदर चले गए और एक चोटे से कमरे में बैठे, सिर्फ तस बाइदस का एक कमरा, जिसमें उनकी एक बड़ी तस्वीर थी. उनके चहरे पर ज्यादा तर तिब्बती महिलाओं के तरह काफी जुरियां हैं, लगभग उसी तरह का चहरा. मगर वो जगा विस्फोटक है. और वहाँ एक उनका भक्त है. यह आदमी उस समय करीब पचास साल का रहा होगा, उसका चहरा बिलकुल मायमा की तरह हो गया है. यह आदमी तमिलनाडू का है. उसके नाक नक्ष तिब्वती या नेपाली या नागलेंड के लोगों जैसे नहीं हो सकते. वो एक तमिल आदमी है, लेकिन उसका चहरा लगभग उनके जैसा ही है. उसका चहरा एकदम उनके चहरे जैसा हो चुका है. भक्ती से ऐसा हो सकता है. भक्ती हमेशा सबसे तेज मार्ग है क्योंकि जब आप किसी के प्रती अटूर्ट भावना पैदा करते हैं तो आपके अंदर हर चीज एक दिशा में केंद्रित हो जाती है बस आपकी भावना नहीं, आपका मन भी पूरी तरह उस पर चला जाता है आपका भौतिक शरीर भी उसकी ओर मुड़ जाता है आपकी उर्जा भी उसकी ओर मुड़ जाती है और इसने उसके चहरे को बिलकुल उनके चहरे में बदल दिया उनके लिए उसका प्यार ऐसा था और मैंने सोचा कि ये एक अद्भुत आद्मी है भक्ती का मतलब बस यही है ये एक दिशा में केंद्रिच्ट चेतनता है ये यहाँ वहाँ नहीं डोलती बस एक दिशा में जाती है इस जीव के अंदर जो कुछ है जब उसे एक दिशा में डाल दिया जाता है तो चीजें यूं होंगी कि आपने सोचा भी नहीं होगा कि ऐसा हो सकता है मैं चाहता हूँ कि आप मुड़ कर देखें भारत के आध्यात्मे के तिहास को आप भक्तों को अद्भुत चीजें करते पाएंगे उनके आसपास होने वाली घटनाएं इतनी चमतकारी थी कि किसी को विश्वास नहीं होता था उनके पास ज्ञान नहीं था उनके पास कोई दूसरा मन्तर तंतर नहीं था एक मातर चीज थी, एक ही दिशा में केंद्रित भक्ती बस जो चीजें उनके अंदर और उनके आसपास हुई वो कुछ ज्यादा ही चमतकारी थी उनके आसपास अद्भुत चीजें हुई और लाखों लोग सिर्फ उनकी मौजूद्गी से ही अभी बूत हो जाते थे उनके पास सिर्फ एकी दिशा में केंदरित भक्ती थी बस